पनीर की बहुत ही हेल्दी इडली बनाएँगे आज, जिसके लिए आधा कप सूजी, आधा कप बेसन और एक कप दही लेना है। अच्छे से मिक्स करना है और ज़रूरत के अकॉर्डिंग पानी डालकर हमें गाढ़ा घोल बनाना है। फिर इसके बाद आप इसमें अपनी पसंद की सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं, गाजर, शिमला मिर्च, प्याज, हरा धनिया, हरी मिर्च, नमक डाला, मिक्स करेंगे। 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पर रखने के बाद आप इसमें थोड़ा सा इनो डालेंगे और दो चम्मच डालूँगी मैं इसमें पानी, जिससे कि इनो जल्दी से एक्टिवेट हो जाए। मिक्स करेंगे और लास्ट में डालेंगे कद्दूकस किया हुआ पनीर। मैंने 150 ग्राम पनीर लिया है, बस मिला लेंगे और इसे भर देंगे इडली के सांचों में। 10 से 15 मिनट तक इन्हें भाप में हम पकाएँगे मीडियम फ्लेम पर। उसके बाद हमारी पनीर की बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी इडली बनकर बिल्कुल तैयार है। तड़का लगाने के लिए मैंने ऑयल गरम कर लिया है, इसमें राई भुनी और उसके बाद थोड़े से करी पत्ते डालकर इन्हें डालेंगे इडली के ऊपर ही। तड़का ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऐसे ही सर्व कर सकते हैं सांभर या फिर अपनी पसंद की किसी भी चटनी के साथ। बहुत ही हेल्दी टेस्टी ऑप्शन है ब्रेकफास्ट के लिए, ज़रूर ट्राई करके देखें आप।